नमस्कार दोस्तों, आज एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Propbuddy में। तो दोस्तों, आज के टीज़र से तो आपको आइडिया लग गया होगा कि आज हम किस विषय में चर्चा कर रहे हैं। जी हाँ, आज हम डिस्कस करेंगे बिगेस्ट प्रॉपर्टी और Home Buying Mistakes के बारे में। दोस्तों, मैं आज आपके साथ वो सात सबसे बड़ी गलतियाँ शेयर करूँगा जो आमतौर पर लोग कर बैठते हैं और बाद में बहुत पछताते हैं। तो दोस्तों, चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहली गलती जो आती है जिसका मैं जिक्र करना चाहूँगा वो है रेरा रजिस्ट्रेशन। जो घर, जो प्रॉपर्टी आपने सिलेक्ट करी है, आप बहुत अच्छे से ये चेक कर लें कि वो जो प्रोजेक्ट है उस बिल्डर ने रेरा के अंदर रजिस्टर्ड करवा रखा है या नहीं, क्योंकि रेरा रजिस्ट्रेशन अगर जो रियल एस्टेट रेगुलेटरी एक्ट है जिसको हम रेरा बोल रहे हैं, अगर कोई प्रॉपर्टी, कोई प्रोजेक्ट रेरा से रजिस्टर्ड होता है तो आप ये मान लीजिए कुछ जो बेसिक से अप्रूवल होते हैं जिनकी आपको नॉलेज भी नहीं होती है, चाहे वो अथॉरिटी रिलेटेड हो, चाहे वो गवर्नमेंट रिलेटेड हो, चाहे एनवायरनमेंट रिलेटेड हो, जितने भी अप्रूवल अदर अप्रूवल्स होते हैं, बिल्डर पहले उन अप्रूवल्स को अप्लाई करता है, उन अप्रूवल्स को लेता है, फिर उन अप्रूवल्स को लेने के बाद एक फाइल मेंटेन कर कर बाद में वो रेरा के लिए रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करता है। तो अगर कोई प्रोजेक्ट रेरा रजिस्ट्रेशन के साथ आपको डिटेल्स प्रोवाइड करवाता है तो आप मान लीजिए कि काफ़ी हद तक मोर देन 90% उसके पास ऑलरेडी सारे अप्रूवल्स हैं, तो आपका डिसीज़न सेफ रहने वाला है। दूसरी गलती जो हम करते हैं जब हम अपना घर पसंद करते हैं, हम अपना घर खरीदने जाते हैं, हम अपनी प्रॉपर्टी के लिए जब भी चीज़ों की शुरुआत करते हैं तो हम अपना जो नेगोशिएशन है, जो नेगोशिएशन पार्ट है, वो सीधा प्राइस से स्टार्ट करते हैं। जबकि दोस्तों, आपका घर, जो प्रॉपर्टी हम प्लान करते हैं, जो आजकल जो कॉस्ट शीट होती है उसके अंदर कई सारी ऐसी कॉस्टिंग होती है जो बेसिक कॉस्ट का पार्ट नहीं होती है, और हमें ये लगता है कि बेसिक जो कॉस्ट है वो ही प्रॉपर्टी की असली कॉस्ट है और हम उसके ऊपर नेगोशिएशन करना शुरू कर देते हैं। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए सामने वाले एजेंट ने, सामने वाले बिल्डर ने आपको बताया कि ये वाला फ्लैट एक करोड़ रुपए का है, आपने उसको नेगोशिएट करा, स्टार्टिंग वहीं से कर दी कि इसको अस्सी लाख रुपए में आप हमें दे दीजिए और डील क्लोज करते हैं, और आपने वो फ्लैट परचेज कर लिया अस्सी लाख रुपए में। आपने सोचा कि आपने बीस लाख रुपए नेगोशिएट कर लिए, पर जब आपकी घर की चाबी आपको मिलती है कुछ टाइम बाद, दो महीने बाद, छः महीने बाद, या जब भी आपको प्रॉपर्टी का पोजीशन होता है तो आप देखते हैं ना जाने कितनी ही अदर चार्जेस के साथ बिल्डर आपके सामने एक नया डिमांड लेटर रख देता है। तब आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमने जब नेगोशिएट किया था तब तो आपने ये चीज़ें बताई नहीं थी। तो दोस्तों, सीधा प्राइस से नेगोशिएशन ना करें। कितने ही ऐसे अदर चार्जेस होते हैं जो उस टाइम पर बताए हुए रेट का पार्ट नहीं होते हैं, जैसे कार पार्किंग चार्जेस होते हैं, क्लब मेंबरशिप चार्जेस होते हैं, डुअल मीटर चार्जेस होते हैं, इलेक्ट्रिसिटी मीटर चार्जेस होते हैं, एलिवेटेड सेस लगे होते हैं। तो ये वो बहुत सारे एडिशनल एक्सपेंसेस होते हैं जो बेसिक कॉस्ट का पार्ट नहीं होते हैं। तो जब भी आप प्रॉपर्टी के अपने घर का नेगोशिएशन शुरू करें, पहले आप एक कॉस्ट शीट तैयार करवा लें जिसके अंदर बिल्डर जो आपको प्राइस बता रहा है, एजेंट जो आपको प्राइस बता रहा है, उस प्राइस के अंदर इन अदर चार्जेस के जो फैक्टर्स हैं वो कितने ऑलरेडी इंक्लूडेड हैं, तो आप इनके ऊपर नेगोशिएट कर सकते हैं। बाद में जो बाद में इन सब चीज़ों को ऐड करने के बाद जो कॉस्टिंग निकल कर आती है, आपको हमेशा उस कॉस्टिंग के ऊपर नेगोशिएट करना चाहिए दोस्तों। तीसरी जो सबसे बड़ी हम गलती करते हैं, जब हम अपना घर खरीदने जाते हैं तो हम अपना बजट पहले ही सेंटेंस में अपने मुंह से निकाल देते हैं कि मेरा तो एक करोड़ रुपए का बजट है। दोस्तों, मैं यहाँ पर एक करोड़ सिर्फ एग्जाम्पल के लिए यूज़ कर रहा हूँ। अगर आपने सामने वाले एजेंट को या सेल्समैन को या बिल्डर को पहले ही ये बता दिया है कि आपकी जेब में इतने पैसे हैं, तो यकीन मानिए वो कुछ बहुत अच्छे जो ऑप्शन होंगे प्रॉपर्टी के वो आपको बताएगा नहीं, इग्नोर कर देगा और वो हमेशा जो आपको ऑप्शन सजेस्ट करेगा वो एक करोड़ के आसपास के होंगे। या फिर अगर उसके पास कुछ और अच्छी प्रॉपर्टीज़ अवेलेबल होंगी, अगर उनकी कीमत साठ सत्तर लाख रुपए भी है तो यकीन मानिए वो उस लो कॉस्ट प्रॉपर्टी को थोड़ा सा आपके बजट के आसपास लाकर ही ओवर प्राइस कर कर आपको प्रेजेंट करेगा। तो आप कभी भी अपना बजट पहली मीटिंग में, पहले सेंटेंस में डिस्क्लोज ना कीजिए। इसके बाद जो सबसे बड़ी गलती हम करते हैं दोस्तों, हम इमोशनल या सेंटिमेंटल मैं इसको बोलूँगा, हम कॉल लेते हैं जब भी हम अपना घर परचेज करते हैं। मैं आपको दो एग्जांपल देकर ये बात समझाने की कोशिश करता हूँ। अक्सर लोग क्या करते हैं, वो प्रॉपर्टी या अपना घर वहाँ खरीदना चाहते हैं जो उनके ऑफिस के पास रहे। तो दोस्तों, मैं यहाँ पर ही आपको कहना चाहूँगा, जो ऑफिस है आपका, अगर आप गवर्नमेंट जॉब में हैं तो यकीनन आपके ट्रांसफ़र होने के चार्जेस रहते हैं। तो फिज़िकली जिस ऑफिस, जिस लोकेशन की आप बात कर रहे हैं, अगर आपका ट्रांसफ़र दूसरे डिपार्टमेंट में हो जाता है तो वहाँ से आपकी लोकेलिटी चेंज हो जाती है, आप दूसरे ऑफिस में जाते हैं। और दोस्तों, अगर आप प्राइवेट जॉब में हैं तो यकीन मानिए पाँच सात साल से ज़्यादा एक एवरेज कंपनी में एक आ, मतलब इससे ज़्यादा की लाइफ नहीं होती है। और आप प्राइवेट सेक्टर में रहते हुए ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं कि आप जिस कंपनी में आज हैं आप वहाँ से रिटायर भी होंगे। तो दोस्तों, ये दोनों फैक्टर्स जो हैं ये टेम्परेरी फैक्टर्स हैं और प्रॉपर्टी बाइंग, घर खरीदना एक परमानेंट फैक्टर है। तो कभी भी अपनी ऑफिस की लोकेशन को अपनी प्रॉपर्टी परचेज करते टाइम उसको मेन फैक्टर ना बनाएं। दूसरा एक मेन फैक्टर होता है दोस्तों, जो हम इमोशनल को लेते हैं कि हमारे कुछ फ्रेंड्स वहाँ पर रहते हैं, और हमारे कुछ फ्रेंड्स उस सोसाइटी में रहते हैं और हम उसी सोसाइटी में घर लेना पसंद करते हैं। तो दोस्तों मैं फिर आपसे कहूँगा, अगर आपके रियल ब्लड रिलेशंस की बात हो रही है तब तो मैं ये चीज़ समझ सकता हूँ, डेफिनेटली आप ये चीज़ तब भी आप ये चीज़ें कंसीडर कर सकते हैं। पर अगर बात सिर्फ दोस्तों की आती है दोस्तों, तो दोस्तों मैं आपको एक बिल्कुल प्रैक्टिकल बात बताऊँगा। हर ऑफिस चेंज करने के साथ, हर दो साल या चार साल गुजरने के साथ आपके पुराने दोस्त आपसे छूटते चले जाते हैं, नए ऑफिसों में नया सोशल सर्कल आपका बनता चला जाता है। तो मैं इस वाले फैक्टर को भी टेम्परेरी फैक्टर ही कंसीडर करता हूँ और इसलिए आपको कहना चाहता हूँ कि अपनी ऑफिस की लोकेशन और अपने फ्रेंड सर्कल को देखते हुए कभी भी अपनी प्रॉपर्टी का फैसला ना लें। इसके बाद जो हम सबसे बड़ी गलती करते हैं वो है फीलिंग प्रेशर ऑफ सेल्समैन। देखिए दोस्तों, कई बार क्या होता है, जब हम साइट विजिट करने जाते हैं, अपना घर देखने जाते हैं, तो वहाँ पर एक बहुत ही पॉजिटिव सा एनवायरनमेंट बिल्डर क्रिएट करके रखता है। हम देखते हैं कि जिस एग्जीक्यूटिव से हम डील कर रहे होते हैं वो हमें प्रॉपर्टी को एलैबोरेट कर रहा होता है, पर साथ में ही दूसरे कैबिन्स में या हमारे आसपास कुछ लोग चेक्स के थ्रू पेमेंट कर रहे होते हैं, कुछ लोग बुकिंग कर रहे होते हैं और हमारे ऊपर ये पॉजिटिव एनवायरनमेंट कहीं ना कहीं एक प्रेशर क्रिएट करने के लिए बनाया जाता है, ताकि हम भी उसी दिन चेक निकाल कर उनकी पेमेंट कर दें। दोस्तों दोस्तों मैं इस चीज़ से थोड़ा सा इत्तेफाक रखता हूँ क्योंकि आ, मुझे लगता है कि आ, वो जो वहाँ पर चेक्स या बुकिंग फॉर्म देने वाले फैमिली मेम्बर्स खड़े होते हैं वो ओरिजिनल हैं, वो नकली भी हो सकते हैं। तो कभी भी आप एक फेक एनवायरनमेंट के प्रेशर में ना आएँ। दूसरा, जो घर आप पसंद करते हैं दोस्तों, तो सेल्समैन आपके ऊपर प्रेशर बनाता है, वो आपको टाइम नहीं देना चाहता है कि आप सोचें, क्योंकि दोस्तों प्रॉपर्टी बाइंग, घर खरीदना एक काफ़ी बड़ा फैसला होता है एक आम आदमी की ज़िंदगी का। और यकीन मानिए, अगर आप किसी भी तरीके से अपने फैसले में थोड़े बहुत भी कंफ्यूज हो जाएंगे तो आप उस टाइम किसी भी चीज़ की पेमेंट नहीं कर पाएंगे और आप सोचने के लिए काफ़ी ज़्यादा समय ले लेते हैं। ये डिसीज़न ही अपने आप इतना बड़ा होता है। तो कुछ सेल्समैन जो हैं इस टैक्टिक को यूज़ करते हैं कि सोचने का टाइम ही ना दिया जाए। वो आपके सामने एक अर्जेंसी क्रिएट करते हैं, वो आपको बताते हैं कि अगर आपने ये आज चेक नहीं दिया, आपने ये दो दिन के अंदर नहीं खरीदी तो हमारे रेट बढ़ रहे हैं, अगर आपने दो दिन के अंदर नहीं खरीदी तो ये तीन लोग प्रॉपर्टी और पहले पसंद कर चुके हैं, ये वो खरीद लेंगे, आपके हाथ से ही प्रॉपर्टी निकल जाएगी दोस्तों। तो आप अपना घर प्लान करते समय ऐसे किसी भी प्रेशर में ना आएँ। दूसरा है दोस्तों, इसके बाद जो सबसे बड़ी गलती आ, मैं बताना चाहूँगा आपको वो है कि हम अपनी घर की जो हम शॉर्टलिस्ट कर रहे हैं, जो ऑप्शन हमें पसंद आ रहे हैं, हम उनकी कंस्ट्रक्शन प्रॉपरली चेक नहीं करते हैं। जी हाँ दोस्तों, जब भी आप प्रॉपर्टी या अपना घर देखने जाते हैं, जब आप साइट विजिट करने जाते हैं, तो यूजुअली रेगुलर लाइफ में क्या होता है दोस्तों, हम सब ऑफिस में बिजी रहते हैं और हम वीकेंड्स पे ये सारे काम करना पसंद करते हैं और बिल्डर भी इस बात को बहुत अच्छे से जानता है। तो यकीन मानिए दोस्तों, जिस प्रोजेक्ट के अंदर कंस्ट्रक्शन अच्छी नहीं भी चल रही है या कुछ प्रॉब्लम्स हैं, पर वो बिल्डर भी कुछ बुकिंग्स करने के लिए इंटेंशनली सैटरडे संडे वाले दिन कुछ लेबर्स इंटेंशनली प्लान करता है ताकि जो सैटरडे संडे में साइट विजिट करने लोग आ रहे हैं उनके ऊपर ये इंप्रेशन क्रिएट हो कि वहाँ पर कंस्ट्रक्शन चल रही है, अच्छी अमाउंट ऑफ लेबर वहाँ पर काम कर रही है दोस्तों। तो दोस्तों जब भी आपको कंस्ट्रक्शन किसी प्रॉपर्टी की चेक करनी हो तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कभी भी वीकेंड्स को प्लान ना करें। आप तीन या चार राउंड उस प्रॉपर्टी को अलग-अलग दिन वहाँ पर जाएँ, अलग-अलग टाइम पर वहाँ पर जाकर आप कंस्ट्रक्शन की स्पीड और कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन की स्टेज आप चेक करें। तो आप जब आप तीन चार बार उस प्रॉपर्टी की कंस्ट्रक्शन को चेक करने जाएंगे तो यकीन मानिए आपको सिचुएशन कुछ और डिफरेंट नज़र ज़रूर आएगी। दूसरी बात दोस्तों, इन सभी गलतियों को आप ध्यान में रखते हुए जब आप कुछ प्रॉपर्टीज़ शॉर्टलिस्ट करते हैं, क्योंकि घर खरीदना अपने आप में एक प्रोसेस है दोस्तों। जब हम अपने सिलेक्ट करे हुए आखिर में दो या तीन प्रॉपर्टी हम शॉर्टलिस्ट करते हैं तो उनको आपस में इवेल्युएट करना ना भूलें दोस्तों। तो जब भी हम अपने शॉर्टलिस्ट की हुई प्रॉपर्टीज़ को इवेल्युएट करेंगे तो हम उनको इवेल्युएशन कर सकते हैं कुछ एडवांटेजेस के रूप में, जैसे कि उन वो जो ऑप्शन आपने शॉर्टलिस्ट करे हैं उनकी क्या-क्या लोकेशन एडवांटेजेस हैं, उनमें से किस-किस प्रॉपर्टी के पास स्कूल अवेलेबल है, किस-किस प्रॉपर्टी के पास एंटरटेनमेंट के ऑप्शन अवेलेबल हैं, किस-किस प्रॉपर्टी के पास मॉल्स बना हुआ है, या फ्यूचर डेवलपमेंट क्या है। अगर उन सिलेक्टेड ऑप्शन में से कहीं पर फ्यूचर डेवलपमेंट बहुत स्ट्रॉन्ग होने वाली है तो यकीनन आपको वहाँ पर एप्रिसिएशन काफ़ी अच्छा मिल सकता है। फॉर एग्जांपल, अगर आपकी चूज़ करी हुई प्रॉपर्टी की लोकेशन में मेट्रो रेल आ जाती है तो डेफिनेटली आपके प्राइस इंक्रीज़ हो जाएंगे। अगर वहाँ पर कोई एयरपोर्ट प्लान हो जाता है तो डेफिनेटली आपको इस चीज़ का एप्रिसिएशन मिलेगा। और कुछ डिसएडवांटेजेस पॉइंट भी होते हैं जो आपको कंसीडर करने चाहिए अपनी शॉर्टलिस्ट की गई प्रॉपर्टियों के लिए, जैसे कि आ, किसकी कंस्ट्रक्शन क्वालिटी उन शॉर्टलिस्ट प्रॉपर्टीज़ में से सबसे अच्छी है, किस प्रॉपर्टी की रेंटल वैल्यू सबसे अच्छी आ, होने वाली है, किस प्रोजेक्ट के अंदर कितनी अमेनिटीज़ हैं, या फिर दोस्तों जो प्रॉपर्टीज़ आपने शॉर्टलिस्ट करी है उस हर शॉर्टलिस्टेड प्रॉपर्टी के अंदर कितना कितना रिस्क है। अगर मैं रिस्क की भी बात करूं, रिस्क को हम कैसे एवेल्युएट कर सकते हैं, आ, मैं कुछ आपको पॉइंट्स बताता हूं। जैसे गवर्नमेंट पॉलिसीज़, आप देखते हैं कि आपने तीन प्रॉपर्टी शॉर्टलिस्ट करी हैं, पर एक प्रॉपर्टी ऐसी होगी जिसके बाहर आ, कोई रोड चौड़ा होने के चांसेस हैं, कोई रूमर फैला हुआ है कि यहाँ पर डंपिंग यार्ड आएगा। तो दोस्तों जिस तरीके से मेट्रो रेल या एयरपोर्ट आने से आपकी प्रॉपर्टी की कीमतें बढ़ भी सकती है, तो यकीन मानिए अगर आपकी प्रॉपर्टी के आसपास डंपिंग यार्ड प्लान हो जाता है तो आपकी प्रॉपर्टी की कीमतें गिर भी सकती हैं। तो दोस्तों गवर्नमेंट पॉलिसीज़ का जब भी आपको थोड़ा सा आइडिया लगाना हो तो हमेशा उस स्टेट का, उस सिटी का <clears throat> जो मास्टर प्लान है उसको कंसीडर ज़रूर कीजिए, ताकि कहीं फ्यूचर में अगर कोई पुल बनना है, कोई हाईवे बनना है, आ, कोई आ, किसी भी तरह की रोड बननी है, तो ताकि आप वो सारी फ्यूचर डेवलपमेंट आपकी प्रॉपर्टी में डिस्टर्बेंस क्रिएट ना करे। दोस्तों दोस्तों सबसे लास्ट में मैं आपको बताना चाहूँगा, जब भी आप अपना घर प्लान करें, ये बहुत छोटा सा पॉइंट है पर ये बहुत बड़ी गलती है जो हम आमतौर पर करते हैं, हम अपनी कैपेसिटी को भूल जाते हैं। तो दोस्तों आप जब भी अपना घर प्लान करें, जब भी आप प्रॉपर्टी प्लान करें, तो आप अपनी कैपेसिटी का ध्यान ज़रूर रखें। आमतौर पर 80 परसेंट लोन आपको मिल जाता है, 20 परसेंट की पेमेंट आपको करनी पड़ती है, पर वो 20 परसेंट की पेमेंट करने के बाद जो 80 परसेंट आप लोन ले लेते हैं, उसकी रीपेइंग रीपेइंग जो कैपेसिटी है आपकी, वो फेवरेबल होना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। मुझे नहीं लगता है कि अपनी कैपेसिटी को क्रॉस करते हुए आपको कभी कोई डिसीज़न लेना चाहिए। तो दोस्तों ये वो सारी गलतियां थी जो आज मैंने आपके साथ डिस्कस करी, और यकीन मानिए अगर आप इन सब गलतियों को इग्नोर करेंगे, हर चीज़ का ध्यान रखते हुए अगर आप डिसीज़न लेंगे, तो आप अपने फैसले पर कभी भी नहीं पछताएंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में आज के लिए सिर्फ इतना ही, इजाज़त दीजिए। उम्मीद है बहुत जल्द आपके साथ एक नए वीडियो के साथ दोबारा मुलाकात होगी, और तब तक आप अपना ख्याल रखिएगा और हाँ, इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि फ्यूचर अपडेट्स आपको मिलती रहें। Thank you.